कि दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सिखने बाले हैं एक सीडी डिस्क कैसे बनाएंगे वह घमता हुआ जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें सबस्क्राइब करने परेका एक यप जिसमें हमारा फोटो लगा हुआ हुए दूसा डिव जिसमें एक ब्लैक करका लगाए हुआ है, तीसा डिव हमारी जो वाइट लगा हुआ है चलिए आईए हम लोग देखते हैं HTML में Visual Studio में तो जैसा कि हमारे देख पा रहे हैं यह हमारे पास एक HTML का फाइल है और यह CSS का फाइल है और यह हमारा एक image फाइल है तो चलिए आते बनते हैं तो स्वासे पहले हम लोग एक circle dot circle लिख करके इंटर दबाएंगे इससे क्या हो कि हमारा एक div तेयर हो जाएगा इस circle div को कॉपी करना है उसके बाद CSS में आ करके dot के साथ paste मारना है control भी कर देना भी साथ paste हो जाएगा तो सबसे पहले हम लोग इसमें लेने वाले हैं border ताकि हमें यह दिखे border एक pixel solid और भी black उसके बाद हम लोग लेने वाले हैं इसमें इसको display जो हमारा इसको inline कर देंगे इसे क्या हो कि जो भी हम content जितना भी height white के लेंगे यह normally खुद से adjustment कर लेगा जिसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहां पर छोटी से बिंदू बन चुकी है जिसमें हम लोग पैडिंग देने वाले हैं पैडिंग से हम लोग इसे paste कर देना है इंटर दोबना है उसके बाद इसकी जो है border इस पर रखना है copy करना है और यहां पाकर के डाल देना आप इसे manual लिख भी सकते हैं जिसा कि अब देख पा रहे हैं यहां कि बेंदी टाइप का आ चुका है तो मैं इसमें देने वाला हूं पैडिंग में देने वाला इसमें 10 पिक्सल का सकेंड जो होगा मैं 10 पिक्सल का इसमें हम लोग एक और डिव लेने वाले हैं जिसका नाम हम सेंटर रखेंगे सेंटर डॉस का सेंटर लिकर कि इंटर दवाते ही हमारा यह बन जाएगा डिव कलास मैं से कॉपी करूंगा और यहां करके डॉट के साथ पेस्ट करूंगा जिसा कि आ चुका इसमें हम लोग पैडिंग लेने वाले हैं 20 पिक्सल का जिसा कि यह ब्रा हो चुका है और मैं इसमे मैं बोर्डर ले लेता हूं ताकि आप लोगों को दिखाई करें जिसा कि आ चुका है और इसके है इसमें जो है सकेंड में मतलब मीडल में हम लोग इसका बैग्गाउंड कर देना है बलाइक बीजी सी बलैक उसके बाद यह बलैक लिखना है उसके बाद हमें विजूल शु सर्एक ठींट ही दिखेगा उसके बाद जो है इसका कलर हमें चाहिए वाइट तो भी जी सी मतलब एक जैडम कलर रॉट है आपकर ख मैं डाल जोके हैं उसके बाद भाद हमें यह चाहिए राउंड्ड यह चाहिए रांट और एट ओर रिए इसके लिए को आपने यह सारह ज टोटल को डॉट के साथ यहां करके पेश्ट करना कोमा लगाना है क्योंकि हमें सभी को जो बोर्डर है वो 50% मतलब राउंड का सरकल वनाना है हमें इसा कि यह मैं तीनों कोपी कर लिया हूं अध्यान रखना इसे जो है यह डॉट के साथ लिखना है और यह कोमा साथ बंद कर देना है तो मैं पेश्ट कर चुका हूं बागी साथ जो है मैं कर चुका हूं इसमें इसमें लगाता हूं अगर यह पूरा राउंड चाहिए तो राउंड के लिए हमें चाहिए बोर्डर और अगर हम लों 50% कर देखे तो यह पूरा राउंड हो चुकी है कि चलिए यहां तक कंपम है मतलग खतम हो चुकी है और मैं सरकल जो है हमारा सरकल में लगाना चाहता हूं फोटो तो सरकल फोटो लगाने के लिए हम लोग लगाएंगे बी जी आई इसे क्यों को background image URL के साथ यह लगा दना है उसमें लिखना है इस फोटो का एड्रेस जिसे कि इसका नाम हुआ पुस्पा पी यू पुस्पा जिसा कि हमारा इमेज आ चुका लेकिन इसका adjustment नहीं हुआ अगर हमें इसका size चाहिए full 100% तो बी जी इसके बाद चाहिए हमें S मतलब background size और container आप यहां container लगा सकते हैं नहीं तो लोग यहां पर 100% लगा सकते हैं इससे भी आपका जो है यह पूरा center चलाएगा और भी फुल चलाएगा आप अपने अनुसार जो बैगाउन का अनुसार जो है इसका यह छोटा और ब्रा कर सकते हैं जिसा कि मेरा पर सोटेबल हो चुका है और मैं अगला क्या करूंगा इसे घुमाना है मतलब rotation देना है तो इस circle में आकर कि लगाना है इसमें animation और हमें animation का जो है कितना सकेंड के चाहिए हमें चाहिए दो सकेंड का तो 10 एस उसके बाद हमें चाहिए जो infinity time के लिए मतलब अनंट टैम के लिए यह दे चुके हैं और हमें अगला करना है अगला जोग इससे घुमाने के लिए एक की का इस्तिमाल करेंगे उसे कहते हैं की फरेंगे के आ शुकоде छार कि ये आच चुकर है उसके बाद इस यह डाल लेते हैं तो यह इसका एनिमेशन में इसका नाम डालना है जो इसे यहां डालना पड़े तो मैं दौनों जगा अल्ट के साथ में किलिक करता हूं दौनों जगा मैं नाम लिखता हूं इसका में नाम लखता हूं सरकल सरकल आप अपने अनुसार जो भी मंद रख सकते हैं चलिए यहां तक हो चुकिए मैं यह लगाता हूं उसके बाद मैं इसे टू टू लगा करके इसे यह करके उसके बाद करना है इसमें लगाना है इसे टांसफॉर्म उसके बाद लगाना है रोटेट कितना मैं चाहिए 360 का उसके बाद डिगरी के लिए D E G लगाना है जिसा कि देख पा रहे हैं यह घूंब रहा है लेकिन ऐसा क्या हो रहा है कि यह चल के रूक रहा है फिर चल के रूकेगा इसके लिए हमें यहां है 10 सेकेंड के बाद लगाना है लीनियर जिसा कि यह लीनियर रूप सना चुका है आप मेनुल टाइप करके लिख सकते हैं जिसा कि यह पूरा हो चुका है तो जैसा कि देख प और टाइमिंग कर ले लिजिए बागी जो चुकर बन चुका है चलिए इस वीडियो में इतना ही